So hello everyone, welcome back to my channel with new Verna black colour, जो कि मेरा काफ़ी पर्सनल फेवरेट हो चुका है अब से गाइस। आप लोग देख सकते हैं सामने से काफ़ी प्यारा ब्लैक कलर का ये वेरिएंट आप लोगों को Verna में देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा सेक्सी लग रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना दूसरी भी वीडियो बनाई देते हैं इसके ऊपर, क्योंकि अपने पास थोड़ी सी वीडियोज़ I है ब्लैक कलर में। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रंट से ऐसे कुछ लग रहा है। एंड गाइस एक चीज़ मैंने नोटिस करी है, फ्रंट में बम्पर पूरा चेंज है। देखिए आप लोग नीचे थोड़े से आप लोगों को वेंट टाइप दिख रहा है एंड पीछे से आप लोगों को भी ऐसा कुछ लुक देखने को मिल जाएगा गाइस, जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी बता रखा है। बट आप लोगों को मेरे मैंने सोचा क्यों ना ब्लैक कलर भी दिखाया जाए। एंड ग्रे कलर में टर्बो वेरिएंट है, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है पीछे से। ऐसा जितना मेरे को अट्रैक्टिव और सेक्सी लुक नहीं लगा जितना अपने पास अभी हालांकि Verna है, अभी आ रही है वन पॉइंट फाइव, इसका काफ़ी ज़्यादा पीछे से अच्छा है। बट हाँ, एक कनेक्टिंग टेल लाइट और ये सब कुछ दे दी तो काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लगता है। अभी आगे भी आप लोग देख सकते हैं डी आर एल पूरी कनेक्टेड है, तो जो कि काफ़ी ज़्यादा लुक को इन्हेंस करता है, फ्यूचरिस्टिक कार बना देता है इसके लुक से। एंड इंटीरियर में भी हम लोग बात करेंगे, बट आप लोग देख सकते हैं एलॉय व्हील्स भी पूरे चेंज किए गए हैं, जो कि आप लोगों को ड्यूल टोन में डायमंड कट्स में देखने को मिल जाएंगे। पीछे से बात करें हम लोग, पीछे ऐसा कुछ डिफ्यूजर देखने को मिल सकता है हम लोगों को, ऐसा ही मिलेगा ऑब्वियसली। एंड इंटीरियर में हम लोगों को टर्बो वेरिएंट में ऐसे कुछ रेड कलर के एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे छोटी छोटी जगह पे, लाइक स्टीयरिंग पे देखिए आप लोग, स्टीयरिंग लेदर रैप पे पूरा स्टिचिंग है रेड कलर का, जो कि काफ़ी मस्त लग रहा है एंड काफ़ी प्यारा लग रहा है। वायरलेस चार्जर तो ऑब्वियसली डेफिनेटली मिलने वाला है। इसमें ड्राइविंग मोड भी देखने को मिलेगा, जो कि आप लोगों को सिर्फ ऑटोमेटिक वेरिएंट में ही मिलेगा ड्राइव मोड ये सब कुछ। एंड आप लोग देख सकते हैं कैमरा क्वालिटी ठीक ठाक है, जैसी पहले थी इतनी है, बट थोड़ी सी डिस्प्ले बड़ी कर देता तो अच्छे रहते, बट डिस्प्ले छोटी ही रखी है एंड फ्रेम काफ़ी ज़्यादा बड़ी रखी है। एंड आप लोगों को इसमें इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक और ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा, जो कि सभी सेफ्टी फीचर्स के साथ आएगी, like E B D, E S P, सब कुछ ही फीचर्स इसमें डाल दिए हैं गाइस, जो आप लोगों के माइंड में हो सभी फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यस गाइस, इसमें एक और नया फीचर्स भी ऐड ऑन किया है, like ventilated seat and headrest में भी आप लोगों को वेंटिलेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा इस नई Verna में, जो कि सेगमेंट में फर्स्ट होने वाली है एंड इंडिया में भी फर्स्ट होने वाली है, जो कि हेडरेस्ट में आप लोगों को फर्स्ट देखने को मिलेगा। इंटीरियर में बात करें रात को ऐसी कुछ आप लोगों को इंटीरियर दिखता है। एंड आप लोग देख सकते हैं डोर पे कि इसके ऊपर डोर पे काफ़ी ज़्यादा गौर कीजिए कि आप लोगों को कुछ अलग तरीके से एम्बिएंट लाइट देखने को मिल जाती है, जो आप लोगों ने ऑलरेडी नोटिस कर रखा होगा। एंड आप लोग देख सकते हैं एसी वेंट के ऊपर पूरे कनेक्टिंग काफ़ी मस्त लग रही है ये पर्पल कलर की एम्बिएंट लाइट, जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिलेगा। आप लोग अपने मूड के हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं ये। एंड गियर नॉब के ऊपर आए तो हम लोगों को गियर नॉब भी आप लोगों को जो प्रीवियस वन है मॉडल उसमें ऐसा ही था, सेम ही है, बट ये पूरे अपने पेट्रोल वेरिएंट में आएगी अभी, तो मैनुअल में तो क्या ही चलाने के लिए मज़ा आएगा। आप लोग चाहे तो ऑटोमेटिक ही लेना एंड टर्बो वेरिएंट लेना, अगर आप लोग माइलेज में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं देखना चाहते हो, क्योंकि अभी शायद से रिफाइंड काफ़ी ज़्यादा किया होगा इंजन, तो माइलेज भी थोड़ी सी इंक्रीज होएगी प्रीवियस टर्बो वेरिएंट से, तो काफ़ी ज़्यादा हाइप होने वाली है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें, स्टीयरिंग व्हील पूरा चेंज है गाइस, आप लोग देख सकते हो इसके ऊपर मोड्स और सबकी बटन भी चेंज है। स्टीयरिंग में आप लोगों को ऐसा कुछ नॉर्मल स्टीयरिंग मिलता है, जो नीचे से हम लोगों को जॉइंट मिलता था वो पूरा निकल चुका है, जो काफ़ी मस्त है। बट मेरे को काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हुई कि डिजिटल मीटर, जो कि प्रीवियस वन मेरे को काफ़ी पसंद था कंपेरेटिव this, क्योंकि ये पूरा वेन्यू वाला डाल दिया है गाइस। आप लोग देख सकते हैं पीछे कनेक्टिंग टेल लाइट तो काफ़ी प्यारी लग ही रही है guys. One point five turbo का आप लोगों को बेजिंग देखने को मिल जाएगा पीछे, क्योंकि ये टर्बो वेरिएंट ही काफ़ी ज़्यादा हॉट सेलिंग होने वाली है Verna Verna के लिए। डेफिनेटली आप लोग देख लीजिए guys. And yes, petrol variant में जाएंगे हम लोग तो लोग क्या सोचते हैं कि माइलेज तो नहीं देखते हैं पेट्रोल वाले, तो वो डेफिनेटली टर्बो में ही जाएगा, क्योंकि टर्बो में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स लोडेड मिलने वाली है आप लोगों को comparative normal aspirated one point five engine के साथ। तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियमनेस मिलती है। पीछे टेल लाइट आप लोग देख ही सकते हैं, काफ़ी प्यारी लग रही है कनेक्टिंग टेल लाइट, जो कि अभी तक सभी कार में आप लोगों को कनेक्टिंग है मिलती है। तो ये भी एक फ्यूचर फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन हम लोग कह सकते हैं, क्योंकि अभी तो सभी ब्रांड्स लाइक बना रही है पूरी कनेक्टिंग टेल लाइट। और गाइस आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस करी होगी तो आप लोगों को जो स्टीयरिंग पे माउंटेड कंट्रोल आते हैं, जो उसके पोजीशन सब कुछ चेंज कर दिया। लाइक राइट साइड में आते हैं जो अभी, तो वो लेफ्ट में डाल दिया है, लेफ्ट वाले राइट में डाल दिया है। I am not sure about that, but ऐसा ही मेरे को दिख रहा है। एंड आप लोग देख सकते हैं पूरे डैशबोर्ड के ऊपर बीच में आप लोगों को सब वूफर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा तगड़ी म्यूजिक सिस्टम प्रोवाइड करेगी ये Verna गाइस। आप लोग चैलेंज कर सकते हैं अभी स्लाविया और वर्टिस के साथ की कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाएगी Verna। आप लोग देख ही सकते हैं फीचर्स, लुक और ये सब कुछ के मामले में। अभी तो हाँ शोरूम में पड़ी हुई गंदी आप लोगों ने देखी होगी, अभी एकदम मस्त चकाचक करके रखेंगे शोरूम में तो क्या ही प्यारी लगेगी अपनी ये Verna। एंड रात को आप लोगों को डी आर एल कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी, जो कि अभी कोई भी सेगमेंट नहीं प्रोवाइड कर रही है ऐसी कनेक्टिंग। शायद से किया सेल्टोस में आती है, वो मेरे को ज़्यादा मालूम नहीं है, बट आप लोग देख सकते हैं Verna में तो एकदम तगड़ी बना दी है, जो कि काफ़ी प्यारा लुक इन्हेंस करती है। रात को सामने से आएगी तो कुछ अलग ही मस्क्यूलर सी लगेगी। अभी तो हम लोग सामने से देखेंगे, टेस्ट करेंगे, बाद में डिसाइड भी करेंगे शायद से ले या ना ले, क्योंकि मेरा मन टोटली जा रहा है टर्बो वेरिएंट के लिए, क्योंकि अभी डीजल तो नहीं आएगी तो हम लोग डेफिनेटली सोच सकते हैं। अगर आपका प्यार काफ़ी बना रहा अपने इस वीडियो में, काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट रहा आप लोगों का पूरी चैनल पे, तो हम लोग डेफिनेटली सोच सकते हैं टर्बो वेरिएंट के ब्लैक कलर में या फिर वाइट कलर में लेने के लिए, क्योंकि मेरे को काफ़ी पर्सनल फेवरेट ब्लैक है, बट इसको मेंटेन करना मेरे लिए काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा। तो ऐसा कुछ है गाइस, आप लोग देख सकते हैं। एंड साइड से हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलता है। डोर हैंडल आप लोगों को जो आई ट्वेंटी में आता है थोड़े से हैवी टाइप ऐसे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ओवर साइड मिरर और आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छे हैं। एंड डोर में अब हम लोगों को टर्बो वेरिएंट में पूरा ब्लैक कलर का सॉफ्ट टच देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी प्यारा लगता है एंड काफ़ी ज़्यादा प्रीमियमनेस भी लगता है गाइस। अब स्पीकर की बात करें, इसमें हम लोग को बॉस का काफ़ी ज़्यादा तगड़ा साउंड सिस्टम देखने को मिलने वाला है, तो काफ़ी तगड़ा म्यूजिक सिस्टम भी होने वाला है। तो गाइस रेडी हो जाओ आप भी अपनी Verna ही Verna को लेने के लिए। एंड फ्रंट ग्रिल की बात करते हैं, ऐसा कुछ बेजिंग हम लोगों को देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी प्यारी लग रही है अपनी Verna.